गालिब का एक सेर है कि इस्क ने निकम्मा कर दिया उसी पर है कि तुम तो मुखबत को बुरा कहकर चले गए गालिब हमें इस्क क्या हुआ हम अपराधी हो गए कभी खुले जुल्फ में देखो उसे, इस नजारे के आगे वो ताज क्या है, जो कभी मिले उसे तो पूछेंगे हम तुम्हारे गालो के लाली का राज क्या है, से रह कि जो कभी चड़ता नसा मुहबबत का हम भी गुप्तगू करते हवाओं से, एक प्यार का ही दर्द नहीं मिला जिन्दगी में, बाकी तो आलमारी भरी पड़ी है दमाओं से, तुम ठेहरे मुहबबत के मुसाफिर, तुम सावधान रहना, हम नफरत के प्रेमी हैं, हमें खत्रा नहीं बेवफाओं से, कि एक नजम है, अपनी निष्ठूरता पर मैं इतनी इस्थिर्ता से चलता था, किसी की अंतिम यात्रा पर भी आँखों से आँशू का एक कत्रा नहीं निकलता था, इतना खुसहाल था जीवन, मानों किसी पती व्रता नारी की दुआ लग गई, फिर ऐसे ही चलते चलते एक दिन, किसी मुर्दे की बदुआ लग गई, ना जाने किसके दुख की परचाई है, जो खेलती कूदती मेरे पास ही पड़ी रहती है, कभी आना मेरे करीब तो देखना मुझे, अब ये आखे आश्मों से भरी रहती है, दोस्ती रही कहां जाती, जब दोस्त दगा देने लगे, दोस्ती रही कहां जाती जब दोस्त दगा देने लगे समय से कट लेना बहतर है उससे समय से कट लेना बहतर है उससे जब महबब सजा देने लगे मुकमल महबब तम माना जाता है मुकमल महबब तम माना जाता है जब इस्क में मिला घाव मजा देने लगे जब इस्क में मिला था मज़ा देने लगे और शेर है कि मुहबत का मतलब जो आज कल्चर रहा है उस पे है कि ये इस्क मुहबत कहीं घाटा तो कहीं नफा है ये किसी लड़का-लड़की के लिए नहीं है मुहबत के लिए है कि ये इस्क मुहब्बत कहीं घाटा तो कहीं नफा है बाहों में आ गई तो वफा विस्तर तक ना पहुच पाई तो बेवफा है तूटा होगा विस्वास किसी भाई का किसी बाप की पगड़ी सरयाम निलाम हुई होगी तूटा होगा विस्वास किसी भाई का किसी बाप की पगड़ी सरयाम निलाम हुई होगी इस्क ने छुआ होगा जबरन जिस्म को किसी रोज मुहब्बत युहीं तो नहीं बदनाम हुई होगी धन्यवाद झाल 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 झाल